जय हिंद दोस्तों, हमारे YouTube channel Chakfaij classes में आप सभी का स्वागत है। आज चार फरवरी bihar board inter history का एग्ज़ाम हुआ है, उसका ऑब्जेक्टिव का आंसर की करा रहा है। मेरे पास क्वेश्चन सेट एच का है। अगर आपके पास क्वेश्चन कोई भी सेट का हो तो वीडियो को रोक रोक कर आप आसानी से मिला सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन सभी का सेम होता है और एक साथ आपको दस क्वेश्चन एक साथ मिल जाएंगे। और इसके साथ साथ सरकारी I T I, polytechnic, paramedical, D El Ed, B Ed का शॉर्ट जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। और यहाँ आंसर जो है सौ परसेंट सही है। चलिए पहला क्वेश्चन है, वल्लभाचार्य का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, वाराणसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ है? तो इसका आंसर होगा option number A, Delhi. Next question है थ्री का, किताब उल रेहला में किस किसका यात्रा का वृत्तांत मिलता है? तो इसका आंसर होगा option number C, Ibn Battuta. Next question है, मध्य मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज किस यात्री को कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा option number B, Marco Polo. Next question है फाइव, इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? तो इसका आंसर होगा option number A, Muhammad bin Tughlaq. Next question है सिक्स, फ्रांसिस बुकानन कौन था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सर्वेक्षक। ऐसे ये चिकित्सक था लेकिन भारत में आया था सर्वेक्षण करने। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन का, रैयतबारी व्यवस्था में भूमि का स्वामी कौन होता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, किसान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट, सिद्धू कान्हू ने किसका नेतृत्व किया था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, संथालों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन का, रानी लक्ष्मीबाई को और किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा option number C, Manikarnika. Next question है टेन, व्यापकत्व के सिद्धांत का संबंध किससे है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, डलहौजी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवन का, जय हिंद का नारा किसने दिया? तो इसका आंसर होगा option number D, Subhash Chandra Bose. Next question है ट्वेल्व, अकबर के राज में राजस्व व्यवस्था किसके हाथ में था? तो इसका आंसर होगा option number D, Todarmal. Next question है थर्टीन, ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यमुना नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन, मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? तो इसका आंसर होगा option number B, Chandragupta Maurya. Next question है फिफ्टीन, भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा option number B, Alexander Cunningham को। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन, ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की दीवानी किसे प्रदान की? तो इसका आंसर होगा option number C Shah Alam द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटीन, मजम उल बहरीन की रचना किसने की? तो इसका आंसर होगा option number C Dara Shikoh. Next question है एटीन, लिंगायत आंदोलन का प्रादुर्भाव कहाँ हुआ? तो इसका आंसर होगा option number B Karnataka. Next question है नाइनटीन, इब्न बतूता कितने वर्षों तक भारत में रहा? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ऐसे ये बारह वर्षों तक रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी, लॉटरी कमेटी का गठन किस वर्ष किया गया? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ सत्रह ईस्वी में। दोस्तों जो लोग अभी तक I T I नहीं किए हैं वो लोग सरकारी I T I का फॉर्म जरूर भरें, क्योंकि सरकारी I T I आपको एक हज़ार अस्सी रुपया में दो साल का कोर्स हो जाता है। इलेक्ट्रीशियन हो, फीटर हो, डीजल मैकेनिक हो, बीस प्रकार के ट्रेड होते हैं। तो आप लोग I T I का फॉर्म जरूर भरें और बिना I T I किए हुए अब जो है रेलवे में जॉब यानी ग्रुप डी में फॉर्म नहीं भर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ? तो इसका आंसर होगा question number twenty one option number C. Next question है ट्वेंटी टू, महावीर स्वामी की माता का क्या नाम था? ट्वेंटी टू का आंसर होगा option number A Trishala. Next question है ट्वेंटी थ्री, जिसका भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना कब हुई? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पंद्रह सौ छब्बीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर, पानीपत का द्वितीय युद्ध कब लड़ा गया? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी पंद्रह सौ छप्पन। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव, मुगल काल में सिंचाई का साधन क्या था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कुआं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स, बाबर द्वारा कौन सा ग्रंथ लिखा गया है? तो इसका आंसर होगा option number A Akbarnama. Next question है ट्वेंटी सेवन, विजयनगर साम्राज्य से संबंधित वंश है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी एट, विजयनगर की स्थानीय मातृदेवी कौन थी? तो इसका आंसर होगा option number B. Next question है ट्वेंटी नाइन, कृष्णा स्वामी मंदिर का निर्माता कौन था? ट्वेंटी नाइन का आंसर होगा option number A Krishna Rai Dev. Next question है थर्टी, जिस जिसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी वन, भारत का प्रथम मुगल सम्राट कौन था? तो इसका आंसर होगा option number A Babur. Next question है थर्टी टू, अकबर द्वारा निम्नलिखित में किस वर्ष अधिकार नहीं कर सका?
किस पर अधिकार नहीं कर सका? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मारवाड़ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री, दीन ए इलाही किससे संबंधित है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अकबर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर, तुजुक ए बाबरी के लेखक कौन है? तो इसका आंसर होगा option number A. Next question है थर्टी फाइव, आलमगीर के नाम से कौन सा मुगल बादशाह जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा option number C Aurangzeb. Next question है थर्टी सिक्स, जिसका आंसर हो थर्टी सिक्स, मुगल प्रशासन में जिलों को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी दस्तूर। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन, हम्पी को यूनेस्को द्वारा विश्व पुरातत्व स्थल किस वर्ष घोषित किया गया? तो इसका आंसर होगा option number D. Next question है थर्टी एट, तेनालीराम का संबंध किस साम्राज्य से है? तो इसका आंसर होगा option number A Vijayanagar. Next question है थर्टी नाइन, हरिहर एवं बुक्का ने कब विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी, गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी तलवंडी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी वन, जजिया किस किससे लिया जाता था? तो जाजिया जो है गैर मुस्लिम के अलावा जो भी लोग रहने वाले थे उससे लिया जाता था, इसका आंसर होगा। तो इसमें आंसर जो है बुद्धिजीवियों मारेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी टू, दिल्ली किस नदी के किनारे स्थित है? तो दिल्ली जो है यमुना नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी थ्री, कबीर शिष्य थे किसके? फोर्टी थ्री का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी रामानंद के। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फोर, भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अठारह सौ तिरपन में। दोस्तों जो लोग पॉलिटेक्निक करना चाहते हैं, इंजीनियरिंग क्षेत्र में जाना चाहते हैं, वो पॉलिटेक्निक का फॉर्म जरूर भरिए। पॉलिटेक्निक आपको तीन साल का कोर्स सरकारी से अगर एडमिशन हो जाता है, एंट्रेंस में आप पास कर जाते हैं, तो आपको पचास से साठ हज़ार में तीन साल का फ़ी हो जाता है। और यही चीज़ अगर प्राइवेट से आप करते हैं तो आपको तीन लाख रुपया लगता है। तो आप लोग ज़रूर करें। फॉर्म जब भी आएगा तो हम वीडियो बनाकर इस चैनल पर डालेंगे। आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फाइव, महात्मा गांधी की आत्मकथा किस भाषा में है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी गुजराती में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स, बंगाल के विभाजन की घोषणा किस वर्ष हुई? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ पाँच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सेवन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन है? तो इसका आंसर होगा option number A A Hume. Next question है फोर्टी एट, भारत किस वर्ष गणतंत्र हुआ? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ पचास। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी नाइन, घोड़े की हड्डियों के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सुतकांगो सुतकांगोडोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी, सर्वाधिक प्राचीन स्मृति कौन ग्रंथ है? तो इसका आंसर होगा option number C Manusmriti. Next question है धम्म महामात्रों को किसने नियुक्त किया था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अशोक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी टू, महाभारत की रचना किस भाषा में हुई है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए संस्कृत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी थ्री, मनुस्मृति में कितने प्रकार का विवाह का उल्लेख है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी एट प्रकार का। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी फोर, महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई? तो इसका आंसर होगा option number C Bodh Gaya. Next question है फिफ्टी फाइव, बुद्ध का बचपन का क्या नाम था? तो बुद्ध का बचपन का नाम option number B Siddhartha. Next question है फिफ्टी सिक्स, वेदों की संख्या कितनी है? तो वेदों की संख्या फोर है, यानी आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी सेवन, प्राचीन भारत में धर्म की शुरुआत किस शासन काल किसके शासनकाल में हुई? तो इसका आंसर होगा option number B. Next question है फिफ्टी एट, किस ग्रंथ में आदम से लेकर अकबर के काल तक का इतिहास मिलता है? तो इसका आंसर होगा option number B Akbarnama. Next question है फिफ्टी नाइन, आईन अकबरी में भूमि को कितने भाग में बांटा गया है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी चार भागों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी, मुगल दरबार में अभिवादन का तरीका निम्न से कौन सा था? तो इसका आंसर होगा सिक्सटी का ऑप्शन नंबर बी सजदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी वन, मोहनजोदारो किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सिंधु नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी टू, मोहनजोदारो की खोज उन्नीस सौ बाईस में किसने की थी? तो इसका आंसर होगा option number B Rakhal Das Banerjee. Next question है सिक्सटी थ्री, कालीबंगा कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर होगा option number D Rajasthan. Next question है सिक्सटी फोर, सिंधु सभ्यता में गोदी कहाँ से मिला है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी लोथल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी फाइव, निम्नलिखित देवताओं में से कौन सैधव सभ्यता के प्रमुख देवता थे? तो इसका आंसर जो है हमें नहीं मिला, आप लोग कमेंट में कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सिक्स, अशोक का संबंध किस वंश से है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी मौर्य वंश। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सेवन, मेगास्थनीज भारत में किसके दरबार में आया था? तो इसका आंसर होगा option number A Chandragupta Maurya. Next question है सिक्सटी एट, महाभाष्य के लेखक कौन है? तो इसका आंसर जो है नहीं मिला है, आप लोग कमेंट करके लिखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी नाइन, प्रयाग प्रशस्ति का संबंध किस गुप्त वंश से है? तो इसका आंसर होगा option number B Samudragupta. Next question है सेवेंटी, किस किस शासक को प्रियदर्शी कहा गया है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अशोक को। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी वन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसने राष्ट्रीय विद्रोह कहा है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी टू, बीबी घर कत्लेआम कहाँ पर हुआ था? तो सेवेंटी टू का आंसर होगा option number B Kanpur. Next question है सेवेंटी थ्री, स्वेज नहर व्यापार हेतु कब खोली गई थी? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी फोर, सात द्वीपों का नगर किसे कहा गया है? तो इसका आंसर होगा option number A Mumbai. Next question seventy five, जिस अखिल भारतीय स्तर पर पहली जनगणना कब हुई? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ बहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी सिक्स, करो या मरो का नारा किसने दिया? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए गांधी जी ने। दोस्तों जो लोग सरकारी से डी एल ई डी करना चाहते हैं यानी टीचर ट्रेनिंग करना चाहते हैं वो लोग फॉर्म जरूर भरिएगा। अभी वर्तमान में फॉर्म भरा रहा है, लेकिन आप लोग अभी ट्वेल्थ पास अगर नहीं है तो नेक्स्ट ईयर भरिएगा। तो D L E D S S C हो या एस टी से हो तो आपको ग्यारह हज़ार में दो साल का फीस हो जाता है। अगर आप जनरल से हैं, ओ बी सी से हैं या ई बी सी से, तो आपको बीस से पच्चीस हज़ार में आपको टीचर ट्रेनिंग हो जाता है। यही चीज़ आप प्राइवेट से कीजिएगा तो एक लाख बीस हज़ार रुपया लगता है। तो जब भी फॉर्म आएगा हम वीडियो बनाकर इस चैनल पर डालेंगे। आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी सेवन, दांडी यात्रा का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका आंसर होगा गांधी जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी एट, चंपारण आंदोलन किस वर्ष शुरुआत हुआ था? तो इसका आंसर होगा सेवेंटी एट का डी उन्नीस सौ सत्रह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी नाइन, महात्मा गांधी के बचपन का क्या नाम था? तो इसका आंसर होगा option number B Moniya. Next question है गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ किया? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ बीस। एटी वन का अलबरूनी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका आंसर होगा option number A. Next question है एटी टू, रैयतबारी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया? तो इसका आंसर होगा option number B. Next question है एटी थ्री, महलवारी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया? तो इसका आंसर होगा option number B. Next question है मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? तो इसका आंसर होगा option number A Birsa Munda. Next question है एटी फाइव, फोर्ट विलियम कहाँ स्थापित किया गया? तो इसका आंसर होगा option number B Kolkata. Next question है eighty six, survey of India का गठन किस वर्ष हुआ? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी सेवन, संविधान सभा में कुल कितने सदस्य थे? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी तीन सौ नवासी। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी एट, तलबंडी किसका जन्म हुआ था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी नानक जी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी नाइन, भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था? तो इसका आंसर होगा option number D Bahadur Shah Zafar. Next question है नाइन्टी, महात्मा गांधी का जन्म कहाँ कब हुआ? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी वन, उन्नीस सौ बयालीस में कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? इसका आंसर होगा भारत छोड़ो आंदोलन, option number D. Next question है नाइन्टी टू, सुभाष चंद्र बोस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ अड़तीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी थ्री, काला कानून किसे कहा गया है? तो इसका आंसर होगा option number A Rowlatt Act को। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी फोर, उन्नीस सौ उनचालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? तो इसका आंसर होगा नाइन्टी फोर का D Subhash Chandra Bose. Next question ninety five, cabinet mission किस वर्ष भारत आया? तो ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ छियालीस में। दोस्तों जो लोग पैरामेडिकल करना चाहते हैं यानी मेडिकल क्षेत्र में जाना चाहते हैं वो लोग मेडिकल का फॉर्म ज़रूर भरें। आपको तीस से चालीस हज़ार में सरकारी से पैरामेडिकल हो जाता है। यही चीज़ आप प्राइवेट से कीजिएगा तो एक लाख रुपया से ऊपर लगता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी सिक्स, मुस्लिम लीग द्वारा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी सेवन, जिसका आंसर जिस भारत का विभाजन ब्रिटिश शासन किस योजना का परिणाम है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए माउंटबेटन योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी एट, सीधी कार्रवाई की धमकी किसने दी थी? तो इसका आंसर होगा option number B Muslim League. Next question है नाइन्टी नाइन, स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर कौन था? तो इसका आंसर होगा option number A Lord Mountbatten, Lord Mountbatten. Next question है हंड्रेड, भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका आंसर होगा option number B doctor Rajendra Prasad. दोस्तों हमारा वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैंने कुछ वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, उसे ज़रूर देखिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए।